हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का Saurabh Computer के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आप सभी के लिए Indian Post Office की तरफ से ग्रामीण डाक सेवा की वैकेंसी आ चुकी है। आज के वीडियो में आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी बताने वाला हूं। आप मेरे साथ वीडियो में आखिर तक बने रहना। और दोस्तों, ऐसे ही हर वैकेंसी की अपडेट सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो वैकेंसी है कुल चालीस हज़ार आठ सौ उननब्बे पदों के लिए आई हुई है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा पद है, आपके पास बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है सरकारी नौकरी पाने का। अब हम बात करेंगे इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो 27 जनवरी से लेकर 16 फरवरी तक भराएंगे। आपको कुछ करेक्शन करना है तो आप 17 से लेकर 19 फरवरी तक करेक्शन इसमें कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे एज लिमिट के बारे में, इसमें आपकी उम्र क्या मांगी गई है। तो दोस्तों, आपकी कम से कम एज मांगी गई है 18 साल और मैक्सिमम एज आपकी मांगी गई है 40 साल, जिसमें एस सी एस टी वालों को 5 साल की छूट मिलेगी तो उनके लिए मैक्सिमम एज हो जाएगी 45 साल, और ओबीसी वालों को 3 साल की छूट मिलेगी तो उनके लिए मैक्सिमम एज हो जाएगी 43 साल। आगे हम बात करेंगे इसके फ़ीस के बारे में, आपको फॉर्म भरने के लिए कितनी फ़ीस लगेगी। तो दोस्तों, अगर फ़ीस के बारे में बात करें तो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए इसमें हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस लगती है। एससी, एसटी और पीएच और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए इसमें कोई भी फ़ीस नहीं लगती है, बिल्कुल फ्री फॉर्म है, सभी को फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। इसका सिलेक्शन प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। सबसे बड़ी बात है इसमें आपका एग्ज़ाम नहीं होता है, तो आप सभी को फॉर्म अप्लाई करना है। आगे बढ़ेंगे, अब हम बात करेंगे सैलरी के बारे में, इसमें आपकी सैलरी किस प्रकार से रहती है। तो दोस्तों, दो अलग-अलग पोस्ट होती है, एक होता है बीपीएम ब्रांच पोस्ट मास्टर और एक आपका होता है ABPM assistant branch post master. आपका बीपीएम में कुछ ऑफिस वर्क रहते हैं और एबीपीएम में थोड़ा आपको बाहर के काम दिए जाते हैं। तो बीपीएम की जो सैलरी रहती है ब्रांच पोस्ट मास्टर की, वो आपकी बारह हज़ार से लेके उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये तक रहेगी, मतलब आपकी स्टार्टिंग सैलरी बारह हज़ार रुपये रहेगी। और एबीपीएम की जो आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहेगी दस हज़ार, जो आपकी चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये तक होती है। और आप बात करेंगे क्वालिफिकेशन के बारे में, आपकी पढ़ाई क्या मांगी गई है दोस्तों। अगर पढ़ाई के बारे में बात करें तो आपको इसमें सिर्फ टेंथ पास मांगा गया है। टेंथ में आपका सब्जेक्ट मैथ्स और इंग्लिश होना चाहिए, जो कि सबका होता ही है। मैथ्स और इंग्लिश टेंथ में कॉमन सब्जेक्ट रहते हैं सबके। तो अगर आप टेंथ पास है तो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा आपको जिस भी आप स्टेट से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ की आपको लोकल लैंग्वेज बोलनी आनी चाहिए। बहुत सारे स्टेट की लोकल लैंग्वेज हिंदी होती है, मैं आपको भी आगे दिखाऊंगा किस स्टेट के लिए कितनी पोस्ट है और उसकी लोकल लैंग्वेज क्या है। इसके अलावा आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। कंप्यूटर का कोई भी सर्टिफिकेट नहीं मांगा है, सिर्फ आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद आपको साइकिल चलाना चाहिए, साइकिलिंग आना चाहिए ताकि आप पोस्ट कर सको।
यहाँ पे आप देख सकते हैं किस स्टेट में कितने पद है और उसकी लोकल लैंग्वेज क्या है। उत्तर प्रदेश की जो लैंग्वेज है हिंदी, टोटल पोस्ट सात हज़ार नौ सौ सत्तासी। उत्तराखंड की लैंग्वेज हिंदी पो, पोस्ट है टोटल आठ सौ उनबे। बिहार की लोकल लैंग्वेज हिंदी पोस्ट है चौदह सौ इकसठ। छत्तीसगढ़ की लोकल लैंग्वेज हिंदी पोस्ट है पंद्रह सौ तिरानवे। दिल्ली की लोकल लैंग्वेज हिंदी पोस्ट है छियालीस। राजस्थान की लोकल लैंग्वेज हिंदी पोस्ट है सोलह सौ चौरासी। हरियाणा की लोकल लैंग्वेज हिंदी पोस्ट है तीन सौ चौवन। हिमाचल प्रदेश की लोकल लैंग्वेज हिंदी पोस्ट है छः सौ तीन। जम्मू कश्मीर की लोकल लैंग्वेज है हिंदी और उर्दू, आपको उर्दू भी आनी चाहिए अगर आप कश्मीर से अप्लाई कर रहे हैं, और पोस्ट है तीन सौ। अब मध्य प्रदेश में देख लीजिए, मध्य प्रदेश की लोकल लैंग्वेज हिंदी पोस्ट है अठारह सौ इकतालीस। केरला की लोकल लैंग्वेज मलयालम पोस्ट है चौबीस सौ बासठ। पंजाब की local language Hindi English Punjabi post है सात सौ छाछठ। ऐसे आप हर स्टेट का यहाँ पे देख सकते हैं। तमिलनाडु का तमिल है लोकल लैंग्वेज पोस्ट है तीन हज़ार एक सौ सड़सठ। आपका कर्नाटक का लोकल लैंग्वेज कन्नड़ है तीन हज़ार छत्तीस पद है। उड़ीसा का लोकल लैंग्वेज उड़िया है, पोस्ट है तेरह सौ बयासी। आसाम का लोकल लैंग्वेज आसामी, बंगाली, आपको ये सब आना चाहिए, चार सौ सात इसमें कुल पद है। अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसमें आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होता है। आपका जो सिलेक्शन होता है आपके टेंथ में कितने परसेंट बने हैं उसके बेस पे होता है। अगर आपके सत्तर और अस्सी परसेंट है तो इसमें आप फॉर्म ज़रूर अप्लाई करना, बहुत चांस होता है इसमें आपका सिलेक्शन होने का। इसमें आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, टेंथ के परसेंट के बेस पे आपका इसमें सिलेक्शन होगा।
अब मैं बता दूं आपको इसमें आपका ड्यूटी टाइम कितना रहता है। तो दोस्तों इसमें आपको सिर्फ चार घंटे काम करना पड़ता है, चार घंटे आपका ड्यूटी टाइम रहता है। उसके बाद आप अपना दूसरा काम भी कर सकते हैं।